नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं starting capacitor और running capacitor में क्या डिफरेंस होता है और साथ में starting capacitor की जो वैल्यू है वो किस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं, इसका हम कंप्लीट जो है वो प्रोसेस समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इसका हमने ऑलरेडी जो है वीडियो बनाया हुआ है, तो इसमें आप Running capacitor की जो वैल्यू है वो किस तरह से कैलकुलेट करते हैं in case of one H P की जो motor है, तो ये मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। आज हम देखने वाले हैं starting capacitor की जो वैल्यू है वो किस तरह से कैलकुलेट करेंगे और साथ में हम ये भी समझेंगे कि starting capacitor और Running capacitor में क्या डिफरेंस रहता है। तो देखिए, जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, आपका जो starting capacitor है उसमें आपकी voltage rating जो है वो तो रहती है कम और capacitor की जो रेटिंग है वो होती है ज़्यादा। यहाँ आप 45 microfarad जो है वो आप capacitor की वो वैल्यू ले रहे हैं और 250 वोल्ट एसी जो है वो आपका वोल्टेज है। लेकिन यदि आप Running capacitor के केस में देखेंगे तो यहाँ capacitor की जो रेटिंग है वो तो है कम 20 microfarad और आपका जो वोल्टेज है supply voltage वो है 400 टू 450 वोल्ट। ठीक है, तो इन दोनों डायग्राम से आपको ये क्लियर हो गया होगा कि voltage rating कौन से capacitor की ज़्यादा रहती है और कौन से की कम रहती है। अब देखिए, यहाँ हम कम और ज़्यादा जो वैल्यू है वो क्यों लेते हैं, तो इसका मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बताता हूँ याद रखने का कि Running capacitor जो होता है वो क्या है, voltage rating पर डिपेंड करता है, क्योंकि नाम से ही आपको क्लियर हो रहा है कि Running capacitor जो है जब आपकी motor रन कर रही है तो वो जब तक रन करेगी तब तक वो कनेक्ट रहेगा, लेकिन starting capacitor जो है वो क्या है, आपका motor जब स्टार्ट होती है और कुछ सेकंड के लिए वो कनेक्ट रहता है, जब motor की स्पीड आपकी 70 से 75% अचीव हो जाती है तो उसके बाद वो डिसकनेक्ट हो जाता है। ठीक है, यदि वो कंटिन्यूस कनेक्ट रहता है तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपका capacitor जो है वो फट जाएगा, डैमेज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपकी जो मैक्सिमम करंट है वो क्या है, कुछ सेकंड के लिए फ्लो करेगी और उसके बाद यदि वो डिसकनेक्ट नहीं रहता है तो उस कंडीशन में वो मैक्सिमम करंट, क्योंकि इसको जब रेटेड वोल्टेज मिलेगा तो रेटेड वोल्टेज क्या होगा, ज़्यादा रहेगा और इसकी voltage rating है कम, तो इस कंडीशन में ये क्या है, ज़्यादा चार्ज को स्टोर नहीं कर पाएगा और वो डैमेज हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम इसकी कैलकुलेशन को समझ लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, आपकी जो starting capacitor जो है वो करंट रेटिंग पर डिपेंड करता है, तो इसलिए हम इसकी करंट की जो वैल्यू है वो देखेंगे। तो यहाँ I equals to V divided by X C है और रजिस्टर के केस में भी हम क्या लेते हैं, V equals to R into I।
और यहाँ आई की वैल्यू यदि आप कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या रहेगी, V divided by R. Ohm का नियम जो है वो यही कहता है। अब यही जो फॉर्मूला है ये capacitor के केस में भी हम यूज़ में ले रहे हैं। और जैसे ही आप एक्सी की वैल्यू पुट करेंगे तो एक्सी की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन ओमेगा सी, इसको पुट करेंगे तो ये इस तरह से आपका कन्वर्ट हो जाएगा। आई इक्वल्स टू जो है वो V divided V into omega C बनेगा। और इस ओमेगा सी की वैल्यू क्या रहती है, ओमेगा की वैल्यू क्या है, टू पाई एफ के इक्वल होती है। जब आप इसको एंगुलर फ्रिक्वेंसी को रेडियन फ्रिक्वेंसी में कन्वर्ट करेंगे तो ये रहेगी। और इससे आप सी की वैल्यू जो है वो कैलकुलेट कर लेंगे, जो आपको I divided by two pi F into V ये आपको मिलेगी। चलिए अब हम इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। तो देखिए यदि आपके पास एक वन एच पी की motor है तो पावर रेटिंग आपकी कितनी हो जाएगी, पी इक्वल्स टू सात सौ छियालीस वाट, ठीक है। तो इससे यदि आप करंट की जो वैल्यू है ये हमने काफ़ी वीडियो में समझा है, करंट जो है वो P divided by V into cos phi power factor. तो यहाँ आई जो है वो आपको मिलेगी सात सौ छियालीस divided by two twenty volt voltage into power factor अपने जीरो पॉइंट एट कंसिडर करते हैं। तो इस कंडीशन में आई जो है वो आपको मिलेगी four point two four ampere. तो ये आपने करंट की वैल्यू कैलकुलेट कर ली। चलिए अब इस करंट की वैल्यू से आप सी की जो वैल्यू है वो किस तरह से कैलकुलेट करेंगे, तो देखिए four point two four divided by आपका क्या है ओमेगा, ओमेगा की वैल्यू थ्री वन फोर जैसा कि हमने Running Capacitor के केस में किया था, और वोल्टेज की वैल्यू है टू ट्वेंटी। और इससे आप सी की जो वैल्यू है वो कैलकुलेट करेंगे तो ये आपको मिलेगी sixty one point one point four into ten की पावर माइनस सिक्स फैरेड। और ये क्या है आपका माइक्रो है, तो C equals to sixty one point four micro farad. ये आपकी starting capacitor की जो वैल्यू है वो रहने वाली है, ठीक है। तो I hope आपको ये कैलकुलेशन अच्छे से समझ आई है, और यदि कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो यदि अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहे, कोई भी वीडियो आपको आपका मिस ना हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही।